Welcome to exam Sahpathi. आज के इस क्लास में हम भारतीय संविधान में अनुसूचियों और उनके भाग के बारे में देखेंगे। ये हमारे NCERT Saar Sangrah पुस्तक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के मूल संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां थीं? तो ये आपका पहला क्वेश्चन। मूल संविधान में भारत के कुल आठ अनुसूचियां थीं, ठीक है ना। लेकिन वर्तमान में अगर आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में भारत के संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं, तो वर्तमान में इनकी संख्या हो गई है बारह। भारतीय संघ में नए राज्य के गठन का प्रावधान किस अनुसूची में किया गया है? तो यदि किसी नए राज्य को बनाया जा, जाता है, ठीक है ना, तो उसका जो आपका गठन है ये किस अनुसूची में दिया गया है इसका प्रावधान? तो ये है आपके प्रथम अनुसूची में, ठीक है ना। तो पहली अनुसूची आपके भारतीय संघ में नए राज्यों के गठन से संबंधित है। भारतीय संघ की पहली अनुसूची राज्य के नाम तथा उसके राज्य क्षेत्र का विवरण भी प्रदान करती है। जो आपके राज्यों के नाम, राज्य और संघ शासित प्रदेशों के नाम है, ठीक है ना, वो सभी आपके कहाँ पे मिलेंगे? आपके प्रथम अनुसूची में। भारतीय संविधान में नवी अनुसूची को किस संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया? तो ये क्वेश्चन आपसे बहुत बार पूछा गया है, याद रखेंगे कि पहले तो आपको ये बताया गया कि कितनी अनुसूचियां थीं, तो आठ अनुसूचियां थीं जब आपका संविधान लागू हुआ था। फिर आपका जो पहला आपकी जो है संविधान संशोधन हुआ, प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, इसमें आपका नवी अनुसूची को जोड़ा गया, ठीक है ना। भारत के संविधान में किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित विशेष उपबंध है? तो अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और उनके नियंत्रण से संबंधित जो उपबंध हैं ये आपके पांचवी अनुसूची में दिए गए हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है, सरकारों द्वारा शुल्क एवं कर लगाने का अधिकार संविधान की किस अनुसूची में उल्लिखित है? तो ये आपके सातवीं अनुसूची में दिया गया है, ठीक। तो सातवीं अनुसूची में आपका जो आपके शुल्क कर लगते हैं, शुल्क और कर जो लगाए जाते हैं, ठीक है ना, जो आपके केंद्र सरकार राज्य सरकार लगाती है, वो आपकी सातवीं अनुसूची में दिया गया है टैक्स से संबंधित। राज्य भूमि सुधार अधिनियम को संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने हेतु इसे किस अनुसूची में सम्मिलित किया गया है? तो राज्य भूमि सुधार अधिनियम जो था ये आपकी नवी अनुसूची में शामिल किया गया था, जिसे उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। अभी आपको बताया गया पहले आठ अनुसूचियाँ थीं, ठीक है। उसके बाद वर्तमान में अभी कितनी है? तो वर्तमान में बारह अनुसूचियां हैं। लेकिन जो पहला जो आपका प्रथम संविधान संशोधन हुआ था उसमें आपकी नवी अनुसूची जोड़ी गई। और अभी हम लोग नीचे भी देखेंगे आपका दसवीं, देखिए यहाँ पे दसवीं आपका दिया गया है, ठीक है ना। दसवीं अनुसूची को जो है आपके बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी के द्वारा जोड़ा गया। तो ये संविधान संशोधन जो हैं आपके ये इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है ना। जो आपका नवी पूछा जाता है कि संविधान संशोधन से जोड़ा गया, दसवीं पूछा जाता है, उसके बाद ग्यारहवीं और बारहवीं भी आपसे पूछा जाता है, वो मैं आपको नीचे बताऊंगा।
तो इसे बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया दसवीं अनुसूची को। और इसे कब जोड़ा गया था? तो उन्नीस सौ पचासी में हुआ था आपका बावनवां संविधान संशोधन। ओके, इक्यानवेवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा इसमें संशोधन किया गया और इसे दल बदल विरोधी कानून भी कहा जाता है। तो इस नाम से भी आपसे पूछा जाता है कि दल बदल विरोधी जो है आपका, जो आपका संविधान संशोधन है वो किस अनुसूची में है? तो ये आपके दसवीं अनुसूची में शामिल किया गया है। अंग्रेजी जो कि भारत में बोली जाने वाली एक प्रमुख भाषा है, परंतु इसे संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया है, ठीक है ना। तो आठवीं अनुसूची ये आपके भाषा से संबंधित है। वर्तमान में इसमें कितनी है? तो वर्तमान में इसमें बाईस भाषाओं को शामिल किया गया है। जब संविधान लागू हुआ था तब इसमें चौदह भाषाएं थीं, ठीक है। जो आपकी अंग्रेजी भाषा है ये आपके इन बाईस भाषाओं में शामिल नहीं है, ये भी आप याद रखेंगे। ओके, अब देखते हैं हम अनुसूचियों का संक्षिप्त विवरण कि इसमें क्या क्या है। ये आपसे पूछ लिए जाते हैं कभी कभी। तो पहली अनुसूची आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये भी आपका इसमें क्या है? तो इसमें आपके राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों के नाम और उनकी सीमाएं हैं, ठीक है ना। कौन कौन से राज्य और संघ राज्य क्षेत्र हैं, ठीक, वो आपके पहले अनुसूची में है। दूसरी अनुसूची में क्या है कि जो भी आपके ये सारे पद होते हैं, राष्ट्रपति, राज्यपाल, लोकसभा अध्यक्ष, इन सब के वेतन भत्ते और पेंशन से जो जुड़े जो प्रावधान हैं ये कहाँ पे हैं? तो आपके पेंशन और भत्ते से जो जुड़े प्रावधान हैं वे आपकी दूसरी अनुसूची में है, ठीक है ना। तीसरी अनुसूची में क्या है? तो तीसरी अनुसूची अनुसूची में जो आपके शपथ लिए जाते हैं, ठीक है, शपथ या प्रतिज्ञान जो आपके हैं, तो जो आपके अध्यक्ष चुने जाते हैं, जो भी आपके संसद के सदस्य चुने जाते हैं, इन सब का जो आपका शपथ लिया जाता है ये आपके तीसरी अनुसूची में दिया गया है। चौथी अनुसूची में क्या है? तो इसमें राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों के लिए राज्यसभा में स्थानों का आवंटन है, ठीक है ना। तो राज्यसभा में जो है किस राज्य से या फिर किस केंद्र शासित प्रदेश से कितने जो है सीटें होंगी, इनका आवंटन कहाँ पे किया गया है? तो ये आपके चौथी अनुसूची में किया गया है। पांचवी अनुसूची में आपका क्या है? तो अनुसूचित क्षेत्र, जनजातियों और प्रशासन के नियंत्रण से जुड़े प्रावधान जो आपके हैं, यह भी आपको क्वेश्चन में भी मिला था, यह आपके अनुसूची जो है पाँच में है, ठीक है। पांचवी अनुसूची में जो आपके अनुसूचित क्षेत्र और जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित प्रावधान है। छठवीं अनुसूची में आपको ये चार राज्यों के नाम याद रखने हैं, ठीक है। इनमें जो आपसे पूछा जाता है ये जरूर पूछा जाता है, इन चार राज्यों के नाम असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। इन राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित उपबंध, ठीक है। पांचवी में क्या था? पांचवी में इसके अलावा और सभी के बारे में दिया गया है, यानी कि इन चार राज्यों के अलावा सभी के बारे में आपके पांचवी में दिया गया है, लेकिन छठवीं अनुसूची में ये चार राज्य दिए गए हैं, इसलिए आपसे हमेशा एग्जाम में इन चार राज्यों के बारे में पूछा जाता है कि छठवीं अनुसूची में किन किन राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन संबंधी उपबंध दिए गए हैं, तो असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम।
नेक्स्ट हमारा है सातवीं अनुसूची। तो अभी आपने देखा था कि शुल्क और जो आपके टैक्स जो लगता है, जो कर लगता है, वो किस अनुसूची में है, तो ये आपके सातवीं अनुसूची में है। और इसी में आपका संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के बारे में इसमें जो है आपके बताया गया है, ठीक है। किस अनुसूची में? सातवीं अनुसूची में। आठवीं अनुसूची में संविधान द्वारा प्राप्त 22 भाषाओं की सूची है। तो भाषा संबंधित जो आपकी अनुसूची है वो कौन सी है, तो वो आपकी आठवीं अनुसूची है, ठीक है ना। तो आठवीं अनुसूची तक ही जब आपका संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, तब उसमें केवल आठ अनुसूचियां थीं। नौवीं अनुसूची अभी आपको बताया गया प्रथम संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया। और इसमें जो आपसे पूछा जाता है कि इसमें क्या था, तो इसमें आपका भूमि सुधार और जमींदारी उन्मूलन से संबंधित अधिनियम थे, ठीक है ना। तो यही आपसे पूछा जाता है कि भूमि सुधार जो आपका उन भूमि सुधार और जमींदारी उन्मूलन से संबंधित जो आपका अधिनियम था ये किस अनुसूची में है, तो ये आपके नवीं अनुसूची में है। फिर आपको बताया गया कि दसवीं अनुसूची, तो इसमें अभी आपको बताया गया कि दल बदल से संबंधित जो आपके प्रावधान है ये किसमें है, ये दसवीं अनुसूची में है। और ये कौन सा संविधान संशोधन था ये भी आपसे पूछा जाता है, तो ये आपका बावनवां संविधान संशोधन था, ठीक है ना, 1985 में ये हुआ था। ओके, अगला हमारा क्या है, ग्यारहवीं अनुसूची क्या है, तो ग्यारहवीं अनुसूची जो है ये पंचायतों की शक्तियाँ, तो आपका जो पंचायती राज संस्थाएं हैं ये आपकी ग्यारहवीं अनुसूची थी, ठीक है ना। और ये आपका तिरानवेवां संविधान संशोधन था। और ये कब हुआ था, तिरानवेवां संविधान संशोधन 1992 में हुआ था, लागू आपका 1993 में हुआ था, लेकिन संशोधन कब हुआ था, उन्नीस सौ बानवे में। इसके अलावा जो आपकी बारहवीं अनुसूची है ये नगर पालिकाओं से संबंधित है। और ये कौन सा था, तो ये आपका तिरानवेवां नहीं था, ये आपका तिहत्तरवां संविधान संशोधन है, ठीक है ना। और ये आपका कौन सा है, ये आपका चौहत्तरवां संविधान संशोधन है, आपका बारहवीं अनुसूची, ठीक है। तो ये आपका तिहत्तरवां और चौहत्तरवां है, तिरानवे और चौरानवे नहीं है। बारहवीं अनुसूची क्या है, तो ये आपका चौहत्तरवां संविधान संशोधन है। कब हुआ था, तो उन्नीस सौ बानवे में ये भी हुआ था, ठीक है ना। किससे संबंधित है, नगर पालिका से। और पंचायतों से संबंधित कौन सा था, तो वो आपका तिहत्तरवां संविधान संशोधन था, ये भी आपके उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। तो ये हमारे क्या थे संविधान की अनुसूची। अभी देखते हैं हम जो है संविधान के भाग के बारे में। इसमें एक चीज़ और याद रखिएगा कि आठवीं अनुसूची में जो आपकी सिंधी भाषा है इसको इक्कीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ के द्वारा जोड़ा गया था। तो अब देखते हैं हम लोग संविधान के भाग के बारे में। तो संविधान के भाग एक में क्या है, तो भाग एक में आपका संघ और उसका राज्य क्षेत्र है। आप लोग ये भी ध्यान रखेंगे कि इससे संबंधित अनुच्छेद कहाँ से कहाँ तक है, तो एक से चार तक के जो अनुच्छेद हैं वो संघ और राज्य क्षेत्र से संबंधित हैं, ठीक है। नागरिकता संबंधित जो प्रावधान है ये अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक के बीच में है। और संविधान का कौन सा है, तो संविधान का भाग दो जो है ये नागरिकता को बताता है। मूल अधिकार, नीति निर्देशक तत्व, मूल कर्तव्य जो है संघ और राज्य, ये अधिकतर पूछे जाते हैं आपसे, तो इनके भाग आप जरूर याद रखेंगे, ठीक है। मूल अधिकार किस में है, तो मूल अधिकार आपके भाग तीन में है और अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक मूल अधिकारों के बारे में बताया गया है।
और आपका अगला है राज्य के नीति निर्देशक तत्व, जो कि आपके भाग चार में है, ठीक है, डीपीएसपी। और ये आपके डीपीएसपी है वो आपके छत्तीस से इक्यावन, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में इस इन्हें रखा गया है। मूल कर्तव्य आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये भाग चार ए में है, ठीक है, भाग चार का बोल सकते हो हिंदी में या फिर भाग फोर ए में, ठीक है। तो ये आपके मूल कर्तव्य है ये, और इसका अनुच्छेद जो है ये भी आपके अनुच्छेद इक्यावन क के अंतर्गत इसे रखा गया है, ठीक है। डीपीएसपी आपका छत्तीस से इक्यावन तक है और मूल कर्तव्य अनुच्छेद इक्यावन क में ही इसको रखा गया है। नेक्स्ट हमारा है संघ द यूनियन से संबंधित, और ये अनुच्छेद का कौन सा है? संघ से संबंधित सारे प्रावधान आपके संविधान के भाग पाँच में दिए गए हैं। राज्य संबंधी प्रावधान कहाँ पे है? तो राज्य संबंधी प्रावधान संविधान के भाग छः में दिए गए हैं, ठीक है। तो स्टेट से, स्टेट से संबंधित आपके भाग छः में है, यानी कि राज्यपाल, राज्य की विधान परिषद, मुख्यमंत्री, इन सब के बारे में राज्य, राज्य के भाग छः में है, ठीक है ना। अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक इनका जिक्र किया गया है। अनुच्छेद भाग सात में क्या है? तो पहली अनुसूची के भाग ख में राज्य संविधान का जो सातवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन था, इसकी धारा उनतीस और अनुसूची द्वारा ये आपका निरसित कर दिया गया है, ठीक है, इसे बाहर निकाल दिया गया है भाग सात को, ठीक है ना। तो भाग सात बाहर है इस समय अनुसूची इसके संविधान के भागों में से। अगला हमारा है भाग सात जो कि आपके केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित है। तो यूनियन टेरिटरीज कहाँ पे हैं? तो ये आपके भाग सात में है, ठीक है। अगला हमारा है पंचायतें, तो पंचायतें आपके भाग नौ में जोड़ी गई हैं, ठीक, तो भाग नौ में है। और नगर पालिकाएं किसने हैं? तो भाग नौ ए में जोड़ी गई, ठीक है। तो नगर पालिकाएं भाग नौ ए में और आपका पंचायतें यानी कि पंचायती राज संस्थाएं आपके भाग नौ में हैं, ठीक है। भाग नौ बी में कौन सी हैं? तो ये आपके सहकारी समितियां जो हैं ये आपके भाग नौ में नौ बी में हैं। सत्तानवे में संविधान संशोधन के द्वारा जो है संविधान में सहकारी समिति जो है शब्द का प्रयोग किया गया था। अनुसूची और जनजातीय क्षेत्र कहाँ पे है? तो ये आपके भाग दस में दिए गए हैं, ठीक है। और भाग ग्यारह में क्या है? तो भाग ग्यारह में आपके हैं संघ और राज्यों के मध्य जो संबंध हैं, ठीक है ना, ये अनुच्छेद के किस भाग में है? भाग ग्यारह में है। वित्त, संपत्ति, संविदाएं और वाद किस में है? तो ये आपके संविधान के भाग बारह में है, ठीक है ना। इसके अलावा राज्य क्षेत्र के भीतर जो व्यापार होता है, वाणिज्य और समागम होता है, तो ये देखिए सारे आपको इंपॉर्टेंट नहीं है, सब आपको याद नहीं रखने हैं। कुछ आपके जो आपसे पूछे जाते हैं वो आपका है भारतीय निर्वाचन, ठीक है। तो निर्वाचन आयोग से संबंधित प्रावधान संविधान के किस भाग में है? भाग पंद्रह में है, ठीक। और कुछ वर्गों से संबंधित विशेष उपबंध जो हैं ये आपके अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़े वर्ग जो हैं, इन सबसे संबंधित प्रावधान संविधान के भाग सोलह में है, ठीक है। राजभाषा से संबंधित कौन सा सब भाग है? तो ये आपका भाग सत्रह है, ठीक है। आपात उपबंध आपसे पूछ लिए जाते हैं तो आपात उपबंध भाग अट्ठारह में है, ओके। इसके अलावा संविधान संशोधन किस में है? तो ये आपके संविधान संशोधन भाग बीस में है, ठीक है ना। और आप बाकी आपसे जो है बहुत कम ही पूछे जाते हैं या फिर नहीं पूछे जाते, वनडे एग्जाम के लिए इतने आपके इंपॉर्टेंट हैं, ओके।
अगला हमारा है भारतीय संविधान के भाग ग्यारह का अध्याय एक संघ और राज्य क्षेत्रों के मध्य विधायी संबंधों को दर्शाता है, ये भी आप याद रख लेंगे। भाग ग्यारह का जो अध्याय एक है संघ और राज्यों के मध्य विधायी संबंध दर्शाता है, ठीक है। तो ये हमारे जो है संविधान की अनुसूचियां और भाग थे। उम्मीद करता हूँ कि आपको चीज़ें अच्छी लगी होंगी, तो वीडियो आप लाइक कर देंगे, वीडियो आप जो है अपने दोस्तों तक शेयर भी कर दिया कीजिए, ठीक है। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।